नौ 6.4 approximation and error approximation and error in our previous video we have already discussed approximation error root वाले questions किये हमने power वाले किये नौ यह point वाले question है point type questions है ठीक है point वाले आएंगे power वाले है percentage वाले भी है इसमें ठीक है तो हम देखो under root 0.17 की value निकालनी है अब यह root में given है बट root के अंदर क्या है point दे रखा है point में 0.17 तो देखो point में सबसे best तरीका यह है कि आप point हटा लो point हटा के करोगे ज़्यादा easy होता हो ठीक है calculation असान रहेगी अगर point नहीं हटा होगे तो calculation में थोड़ी दिक्कत आती है तो point हटा लिए सबसे बेस्ट तरीका होई है तो root में given है तो y equal to root x अब देखो root के अंदर किसका निकालना है 0.17 का तो अभी मैंने पहले वीडियो में भी बताया था जिसका भी दालना उसको x plus delta x लेते हैं तो x plus delta x लिया जाएगा 0.17 point हटा होगे तो 17 upon 100 आ गया अब x इसके नजदीक जिसका root मालूम है 17 के नजदीक 16 होता है 16 का अंडरूट होता है 4 है ना तो 460.16 लेंगा 16 upon 100 ले लो क्योंकि वहाँ भी point में दिया वह ना 0.17 तो 0.16 आएगा 17 upon 100 वह पॉइंट हटा है तो यह 16 upon 100 तो delta x के आएगा 17 upon 100 माइनस 16 upon 100 1 upon 100 और इसको ऐसे भी लिए सकते हैं 0.01 अब दूसरा step यह होता है डी बे डी एक्स का तो डी बे डी एक्स कितना आ रहा है root x का 1 by 2 root x x कितना पूट किया हुए हमने x माना हुए 16 upon 100 तो 16 upon 100 डाल दिया यहां पर 16 का अंडर root 4 और 100 का 10 10 ऊपर चला जाएगा 10 upon 8 आ रहा है डी बे डी एक्स थर्ड इस्टेप होता है वाई की बेलू क्या है कि 4 by 10 और डेल्टा वाई कितना आया 1 by 80 रख दिया दस और 80 कैल्सियम 80 आएगा टैने इट जा 32 प्लस 1 33 upon 80 तो इसको डिवाइड जब करोगे तो 0.412 आ रहा आंसर 0.412 समझ में आ रहा है तो पॉइंट अगर हटा के करतो हो तो इजी पड़ेगा नहीं तो पॉइंट लगा हुए तो फिर कैल्कुलेशन में दिक्कत आएगी नेक्स्ट और देखो एक पॉइंट का है सिह इसके नजदीक 26 के नजदीक 25 होता है जिसका हमें רוצ मालूम भाना हेट už 26 अपॉण्ड माईस 25 अपॉण अपॉन अंटर वन था हैं कि हमने क्या माना हुए 25 में से 55 12-10 यह यह वह दिए процis ऑफ नन जब्कालते हैं डिए بعد बैल्यकस इंटू डियक्स डियक्स 1 है और dx की value क्या आ रखी है यह रहा 1 by 100 तो 1 by 100 so approximate value क्या होगी y plus delta y अब देखो y root x है x 25 बटा 100 डालोगे root के अंदर 25 अपान 100 तो 25 में से क्या बहार आएगा 5 और 100 में से 10 तो 5 by 10 आ जाएगा 5 by 10 और delta y क्या आ रहा है यह रहा 1 by 100 तो 10 और 100 का LCM 100 यह आएगा 51 अपान 100 0.51 यही आंसर इसका 0.51 next 0.60 0.6 तो 0.6 को लिखा जाता है 0.60 ऐसे 0.6 है न तो इसके आगे कुछ नहीं है तो 0 लगेगा 0.6 को क्या लिखते है 0.6 को 0.6 को लिखा जाता है 0.60 ठीक है तो 0.60 है वो तो y रूट x ले लिए क्योंकि रूट में गिवन है तो x प्लस delta x क्या आएगा 0.60 पॉइंट हटाओगे 60 अपान 100 60 के नजदीक 64 है 64 है जिसका रूट हमें मालूम है 8 होता है न 64 का तो 64 अपान 100 ले लेंगे पॉइंट हटाओगे ठीक है तो 60 माइनस 64 माइनस 4 अपान 100 तो माइनस 0.04 आ रहा है यह 4 अपान 100 भी छोड़ सकते हो डी बेडी एक्स रूट तो डेल्टा य कैसे निकालते है डीव इवागा डी एक्सा इंट। डीए एक्स दीएक्स एंट्न अपान 16 और डीएक्स-4 अपान 100 को रग दिया तो 64 का 8 आएगा, 100 का 10 8 by 10, delta y minus 1 by 40 आएगा 10 और 40 calcium, 40 आएगा 10 forza, 32 minus 1, 31 upon 40 0.78 आजाएगा answer अब y, 0 point, इसकी value निकालने है next question, 0.82 है तो 0.82 है, y, root में किवन है root x, x plus delta x जिसका निकालना होता है point के अंदर यह है, 0.82 तो 0.82 है, तो 0.82 को मान लेंगे, x plus delta x जिसका भी निकालना है, उसको x plus delta x मानते हैं, तो 0.82 है तो point हटाओगे तो 82 upon 100 82 के नजदीक 81 है जिसका root हमें मालूम है 81 का क्या होगा, 9 81 upon 100 ले लेंगे point, 9, 82 minus 81, 1 by 100 आजाएगा delta x, dy by dx, 1 by 2 root x, 81 by 100 put करो x की जगर, 9 by 10 10 उपर चला जाएगा, 10 by 18 10 by 18 now dy by dx into dx dy by dx से 10 by 18 जो value आई है और dx की यह 1 by 100 10 से 100 काड़ दो 1 upon 180 आजाएगा, तो approximate value y plus delta y, y है 9 upon 10 और यह 1 upon 180 जाज से हम इसका 180 आएगा 163 upon 180 डिवाइड किया तो 9.0.905 4th question यह है 81.5 की power 1 by 4 है तो y, x की power 1 by 4 ले लेंगे क्योंकि अगर root में given होता है तो root x लेते है x की power 1 by 3 होती तो 1 by 3 लेते है यहा 1 by 4 है तो क्या लेंगे? 1 by 4 x की power 1 by 4 ले लिया निकालना 81.5 का है तो x plus delta x 81.5 x 81 लेंगे ठीक है यहां point मत हटाना क्योंकि वहां ऐसे 0 point करके नहीं दिया हुआ ना कुछ तो यहां पे सीधा 81 ले लो 81 होता है 3 की power 4 और उसकी power अगर 1 by 4 लेंगे तो 4 से 4 कट जाएगा 3 बच जाएगा तो इसमें यह देखना होता है power वाले question में कि power cancel हो रहा है के नहीं तो x जो है हमने क्या लिया 81 81.5 में 81 गिया 0.5 आ रहा है next step next step है dy by dx का 1 by 4 आगे एक power कब minus 3 by 4 minus power है तो नीचे आ जाएगी x 81 डालोग 81 को 3 की power 4 लेखेंगे 4 से 4 कड़ जाएगा 3 की power 3 27 into 4 108 आ रहा है delta y dy by dx 108 और dx 0.5 है तो 0.5 upon 108 so approximate value y plus delta y y3 आएगा 3 की power 4 बताया तो था भी और 1 by 4 है तो जब put करोगे ना 81 तो y3 आ जाएगा और 0.5 upon 188 point हटाओगे 5 से तो 5 upon 10 half 1 upon 216 216 को LCM लो 649 upon 216 और जब divide किया 649 को 3.046 यह answer इसका next last question इसका 32.15 की power 1 by 5 है तो y x की power 1 by 5 है जो भी power दिया हुआ x उसी के हिसाब से let करना होता है x plus delta x के मानेंगे 32.15 यही निकालना 32.15 जिसका निकालना उसको x plus delta x और इसके नजदीक 32.15 के नजदीक 32 है जो की 2 की power 5 होता है और उसकी power 1 by 5 देखो तभी power cancel हो रहा है न 32 लेने पे तो x 32 लिया जाएगा पहला step delta x 32.15 में से 30 0.15 dy by dx 1 by 5 आगे एक पावर कम माइनस 4 उपन 5 माइनस है तो नीचे आगे 32 पुट किया 32 को 2 की power 5 लिखेंगे 5 से 5 किया 2 की power 4 16 16 5 जा 1 by 80 आ रहा है dy by dx तो delta y निकालेंगे delta y होता है dy by dx into dx 1 upon 80 0.15 इसको solve किया तो 2.00187 आ रहा है तो यह point वाले question जो है point अगर पहले दिया हो ना ऐसे करके यह ऐसे करके दिया हो 0.18 दे रखा है 0.27 दे रखा है तो point हटा लेते हैं अगर इस तरीके से दिया हो 18.5 या 32.5 तब point नहीं अटाते हैं इसमें point हटा लिया करो 100 लगा दो ज्यादा easy रहेगा ठीक है तो exercise 6.4 है इसमें बस percentage वाले question रहे गए we will discuss in the next video percentage वाले और word problem then 6.4 will be completed तो इस वीडियो में इतना ही है I will send some extra question based on point type questions ठीक है इसको समझ कर try to solve this question इसमें इतना ही है thank you very much